दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपके BSc first year first semester botany के यूनिट थर्ड यानी कि फाइकोलॉजी से जुड़े एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जनरा volvox के बारे में डिस्कस करेंगे। तो volvox से जुड़े हुए इसके classification, occurrence, vegetative structure, reproduction, चाहे वो सेक्सुअल हो, एसेक्सुअल हो या फिर वेजिटेटिव, इन सभी टॉपिक को हम डिटेल से पढ़ेंगे। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आइए सबसे पहले हम इसका क्लासिफिकेशन देखते हैं। तो इसका डिवीज़न है थैलोफाइटा। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि थैलोफाइटा के अंतर्गत पाए जाने वाले जितने भी प्लांट्स हैं उनमें true stem, root and leaf absent होता है, यानी कि इनमें वास्तविक रूप से जड़, तना और पत्तियों का अभाव होता है, इसलिए हम इन्हें प्लांट नहीं कहते, इन्हें हम थैलस कहते हैं। इसके बाद है इसका क्लास क्लोरोफाइसी, ऑर्डर है वॉल्वोकेल्स, फैमिली है वॉल्वोकेसी और जीनस है volvox. तो यदि हम बात करें फैमिली वॉल्वोकेसी की, जिसके अंतर्गत volvox आता है, इसके अंतर्गत आने वाले जितने भी जनरा होते हैं वे सभी मल्टी सेलुलर होते हैं और कॉलोनियल होते हैं। और आपको बता दें कि इस कॉलोनी के अंदर जितने भी सेल होते हैं उनकी जो संख्या होती है वो फिक्स होती है। तो कहने का मतलब है कि यदि पेरेंट सेल में हंड्रेड सेल है तो जो उससे नई कोशिकाएं बनेंगी उनमें भी हंड्रेड सेल ही होंगे। और इस कॉलोनी के अंदर जितने भी सेल होते हैं वे सभी म्यूसिलेजिनस लेयर यानी कि श्लेष्मिक आवरण से ढके होते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जब किसी कॉलोनी में जो सेल हैं उनकी संख्या निश्चित होती है तो ऐसे कॉलोनी को हम बोलते हैं सिनोवियम। तो वॉल्वोकेसी के कैरेक्टर क्या हुए, इसमें जो थैलस होता है वो कॉलोनी के फॉर्म में होता है और इसमें जो सेल की संख्या होती है वो फिक्स होती है और सभी सेल मोटाइल होते हैं। और इनकी जो पूरी कॉलोनी है वो म्यूसिलेजिनस लेयर के द्वारा ढकी होती है और इसकी कॉलोनी को हम सिनोवियम भी कहते हैं क्योंकि सिनोवियम में कोशिकाओं की संख्या निश्चित होती है। तो ये थे वॉल्वोकेसी के कैरेक्टर। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं जनरा volvox के बारे में। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं इसके Occurrence के बारे में, यानी कि यह कहाँ पाया जाता है और किस तरह के वातावरण में पाया जाता है। Volvox is a colonial free floating ball like fresh water green algae. तो volvox जो है ये कॉलोनियल है, फ्री फ्लोटिंग है, यानी कि मुक्त रूप से तैरता रहता है और गेंदनुमा संरचना होता है और ये सभी फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, इसलिए इसे हम बोलते हैं fresh water green algae. Volvox grows as plankton on surface of freshwater bodies like temporary and permanent ponds, ditches, lakes and water tanks. तो volvox जो होता है प्लैंकटॉन के रूप में, यानी कि जो पानी की सरफेस है उसके ऊपर आपको तैरते हुए दिखेंगे, चाहे वो टेम्परेरी या फिर परमानेंट पॉन्ड्स हो या फिर डीचेस हो यानी कि खाइयाँ हो, झरने हो या फिर वाटर टैंक हो, आपको वहाँ पर ये सरफेस पे तैरते हुए दिखाई देंगे।
During raining season the colour of ponds look greenish due to the rapid multiplication of Volvox. तो बरसात के समय क्या होता है कि जो पॉन्ड का कलर होता है वो ग्रीनिश दिखाई देता है और इसका रीज़न ये है कि उस पॉन्ड में volvox की जो संख्या होती है वो बहुत अधिक बढ़ जाती है। तो बरसात के समय में इनकी संख्या इतनी तेज़ी से बढ़ती है कि इनकी संख्या बढ़ने के कारण ये पूरी तरह से जो वाटर बॉडीज़ है उसको कवर कर लेते हैं और जिस वजह से वो पूरा पानी का जो सरफेस है वो हरे रंग का दिखाई देने लगता है। It is also known as rolling ball, तो इसे हम रोलिंग बॉल भी कहते हैं। Volvox is represented by about twenty species in India, five species are common. तो पूरे विश्व में इसके बीस जातियाँ ज्ञात हैं और भारत में इसकी पाँच जातियाँ रिपोर्ट की गई हैं। तो भारत में जो जातियाँ पाई जाती हैं Volvox globator, Volvox aureus, Volvox prolificus, Volvox africanus और volvox रोसेल्टाई। तो ये सभी जातियाँ आपको भारत में देखने को मिलेंगी। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं volvox के स्ट्रक्चर की। Volvox is a motile colonial algae with definite shape and number of cells. तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो volvox की कॉलोनी होती है वो मोटाइल होती है, इसका आकार और जो नंबर ऑफ सेल है वो फिक्स होता है। और जब कॉलोनी में नंबर ऑफ सेल्स फिक्स होते हैं तो ऐसे कॉलोनी को हम बोलते हैं सिनोबियम। तो यहाँ पर लिखा हुआ है this type of colony is called coenobium. The colony is hollow, spherical, oval और oval in shape and the size of colony is about in the size of a pin head. तो इनकी जो कॉलोनी होती है वो हॉलो यानी कि खोखली होती है, गोलाकार या फिर अंडाकार होता है। और इसके कॉलोनी की अगर साइज़ की बात करें तो पिन का जो हेड होता है, जो पिन का नोक होता है, लगभग उसी के साइज़ का होता है। Depending upon the species of Volvox the cell can be 500 to 60,000। तो volvox की कॉलोनी में जो सेल की संख्या वो होती है वो होती है 500 से लेकर लगभग 60,000 तक। The central part of colony is filled with watery or और mucilaginous substance and the cell are arranged in a single layer on periphery of the colony. तो इसका जो सेंट्रल पार्ट होता है जो कि खोखला होता है, तो उसमें पानी भरे होते हैं या फिर चिपचिपा पदार्थ म्यूसिलेजिनस सबस्टेंस भरे होते हैं। और इसमें पाए जाने वाले जितने भी सेल होते हैं वे सभी किनारों पर यानी कि पेरीफेरी पर पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये पूरी कॉलोनी है और ये जो रंगीन आप ग्रीन कलर से डॉट देख रहे हैं यह एक सिंगल सेल है या फिर कह सकते हैं यह वेजिटेटिव सेल है। और अंदर की तरफ आप देख सकते हैं डार्क कलर का यहाँ पर ग्रीन कलर से दिखाया गया है, ये डॉटर कॉलोनी है। तो ये जो सिंगल सेल है जो कि पेरीफेरी पर है, आप देख सकते हैं कि वो आपस में एक स्ट्रक्चर के द्वारा जुड़े हुए हैं जिसे हम बोलते हैं साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड। यहाँ पर आप अपने लेफ्ट साइड देख सकते हैं और बाहर की तरफ आप देख सकते हैं कि हर सेल से दो कशाभिकाएँ यानी कि फ्लैजला निकली हुई आपको दिखाई दे रही होंगी। तो ये जो साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड है सभी सेल को आपस में जोड़ती है और इन सेल के बीच में आप देख रहे होंगे कि ये हेक्सागोनल स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, ये म्यूसिलेजिनस का आवरण है। तो ये म्यूसिलेजिनस का आवरण चारों तरफ इसके पाया जाता है। आइए नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके कॉलोनी की और भी स्पेसिफिकेशन की। The colony of Volvox show polarity. तो volvox की कॉलोनी में ध्रुवता पाई जाती है, यानी कि आप देखकर बता सकते हैं कि इसका जो एंटीरियर एंड कौन सा है या फिर पोस्टीरियर एंड कौन सा है। तो कैसे पता चलेगा कौन सा इंटीरियर एंड है कौन सा पोस्टीरियर एंड है, आइए समझते हैं। The cell of anterior end possesses bigger eye spot than those of posterior end of the cells. यानी कि इसके जो इंटीरियर एंड पर पाए जाने वाले जो सेल होते हैं उसमें जो आई स्पॉट होती है वो बड़ी होती है, जबकि जो पोस्टीरियर एंड में पाए जाने वाले सेल हैं उनके आई स्पॉट छोटे होते हैं। The cells of posterior side become reproductive on maturity. तो इसके जो पोस्टीरियर साइड पर पाए जाने वाले जो सेल हैं वो रिप्रोडक्टिव मैच्योर होते हैं। The cells are connected to each other through cytoplasmic strand. जैसा कि मैंने पीछे आपको बताया था कि इसमें जो सेल होते हैं वो साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड के थ्रू जुड़े होते हैं। In some species cytoplasmic connection और और साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड आर एब्सेंट. तो किसी किसी जातियों में आपको साइटोप्लाज्मिक कनेक्शन या फिर साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड नहीं देखने को मिलेंगे। तो जैसा कि मैंने बताया था इनकी जो कॉलोनी होती है 500 से लेकर 60,000 सेल की बनी होती है। तो आइए सेल स्ट्रक्चर को देखते हैं कि इनके सेल के कैसे स्ट्रक्चर होते हैं। Cell are usually pyriform with papillate anterior and broad posterior end. तो इनका जो सेल होता है नाशपाती के आकार का होता है और जो अगला रीजन होता है इंटीरियर रीजन होता है उसमें पेपिलेट पाई जाती है और जो पोस्टीरियर एंड होता है वो चौड़ा होता है। जैसा कि आपने क्लेमाइडोमोनास की संरचना को देखा होगा तो वैसे ही volvox की कॉलोनी में जो सिंगल सेल होते हैं वैसे ही एक सिंगल सेल क्लेमाइडोमोनास की भांति आपको दिखाई देगा। तो volvox में क्लेमाइडोमोनास के सेल की भांति लगभग 500 से 60,000 कोशिकाएं आपस में मिलकर volvox की कॉलोनी बनाती हैं। The cells are biflagellate, flagella are isokont and whipless type. तो जैसा कि आपने देखा होगा कि क्लेमाइडोमोनास में दो फ्लैजला पाई जाती है, तो ये भी बाईफ्लैजलेट होते हैं। फ्लैजला एक ही साइज़ की होती है इसलिए इसको बोलते हैं आइसोकोंट। और इनकी जो फ्लैजला होती है वो विपलेस होती है यानी कि स्मूथ होती है। Cell wall is made up of cellulose. इनकी जो कोशिका की सेल वॉल होती है वो सेलुलोज की बनी होती है। The protoplasm is enclosed with a semi permeable plasma membrane. और इनका जो प्रोटोप्लाज्म होता है वह अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा यानी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन द्वारा घिरा होता है। तो इसके साइटोप्लाज्म में एक न्यूक्लियस होता है और कप शेप्ड क्लोरोप्लास्ट होते हैं और इसके अलावा एक या एक से अधिक पायरेनॉइड्स पाए जाते हैं। एक आई स्पॉट होता है, न्यूरोमोटर ऑपरेटस होता है। इसके साथ ही साथ दो से लेकर छः तक कंट्रैक्टाइल वैक्यूल पाए जाते हैं। तो जैसे कि क्लेमाइडोमोनास में जो क्लोरोप्लास्ट होता है वह उसके पोस्टीरियर पार्ट में पाया जाता है। उसी तरह अगर हम देखें volvox में, तो volvox में भी प्रत्येक कोशिका में जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो पोस्टीरियर एंड पर पाया जाता है। वही हम बात करें पायरेनॉइड्स की, तो हम सभी जानते हैं जो पायरेनॉइड्स होता है उसमें प्रोटीन जो होता है वो चारों तरफ से स्टार्च से घिरा होता है। तो volvox में पाई जाने वाली जो प्रत्येक कोशिका होती है वो अपने आप में इंडिपेंडेंट होती है, यानी कि स्वतंत्र होती है, वो स्वतंत्र रूप से कार्य करती है, चाहे वो फोटोसिंथेसिस हो, रिस्पायरेशन हो या फिर एक्सक्रीशन हो। तो सभी सेल के जो फंक्शन हो वो भले ही अलग हो, लेकिन जब भी कॉलोनी का मूवमेंट होना होता है तो सभी कोशिकाओं के जो फ्लैजेला होते हैं वो एक साथ मिलकर काम करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं the movement of colony take place by coordinated flagellate movement of all cells. Asexual and sexual reproduction is common in the coenobium. तो यदि हम बात करें रिप्रोडक्शन की, चाहे वो एसेक्सुअल हो या सेक्सुअल हो, वो सभी कॉलोनी में यानी कि सिनोवियम में ही होता है। तो इस प्रकार से अगर हम volvox के सिंगल सेल को देखें तो उसकी पूरी संरचना आपको क्लेमाइडोमोनास की भांति देखने को मिलेगी। तो आइए इसके सिंगल सेल स्ट्रक्चर को देखें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो बॉल लाइक स्ट्रक्चर दिख रही है ये volvox के कॉलोनी की संरचना है। तो ये जो सिंगल डॉट की तरह दिख रहे हैं ये एक एक सेल है जो कि आपको क्लेमाइडोमोनास की तरह दिखाई देता है। इस कॉलोनी के अंदर आपको यहाँ पर और राउंडेड स्ट्रक्चर दिख रहा है जो कि डॉटर कॉलोनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सिंगल सेल है और इस सिंगल सेल के चारों तरफ जिलेटिनस सीट है। तो ये जो जिलेटिनस चादर है वो एंगुलर है, यानी कि कोड़ी है। दिखता तो ये गोल है लेकिन ये जहाँ पर सेल है वहाँ पर एंगुलर हो जाता है। इसका रीज़न ये है कि ये जो सेल है वो पास-पास जुड़े होते हैं और प्रेशर पड़ता है, इसी वजह से ये आपको एंगुलर दिखाई देते हैं। और जितने भी सेल होते हैं वो सभी आपस में साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड द्वारा जुड़े होते हैं। तो आप ये देख सकते हैं ये साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड है। तो इनके चारों तरफ आपको श्लेष्म का आवरण दिखाई देगा। और यदि हम एक कोशिका को देखें तो इसकी संरचना हमको पायरीफॉर्म दिखाई देगी, यानी कि नाशपाती के आकार की दिखाई देगी। इसके अलावा आपको बीच में एक बड़ा सा न्यूक्लियस दिखाई देगा, आई स्पॉट दिखाई देंगे, पायरनॉइड्स दिखाई देंगे, जिसकी संख्या दो से लेके छः तक हो सकती है। और ऊपर की ओर आपको दो फ्लैजेला देखने को मिलेंगे। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि ये जो सिंगल सेल है इसकी संरचना आपको क्लेमाइडोमोनास की तरह दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें कि हमने volvox के क्लासिफिकेशन, Occurrence और स्ट्रक्चर के बारे में जाना। आने वाले वीडियो में हम volvox के रिप्रोडक्शन के बारे में डिटेल से जानेंगे। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कोई भी डाउट हो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।